अलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू मैं चैनल आज मैं आप सभी को डायंतर्स प्लांट की कैसे केर करनी है इसके बारे में बताऊंगी इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और आप मुझे आप सभी मेरे वीडियो को इतना पसंद करते हैं उसके लिए थैंक यू सो मच इसी तरह मेरे साथ बने रहे मैं नए नए प्लावरिंग प्लांट्स की केर कैसे करनी है उसके बारे में आप सभी को बताती रहूंगी तो डायंतर जो प्लांट होता है इसमें जो फ्लावरिंग ह मिलेंगे आपको वो पिंक शेड ही मिलेगा जैसा कि मैं आप सभी को बताती हूं कि विंटर्स के फ्लावरिंग प्लांट्स जितने भी होते हैं उनको फुल सनलाइट में रखना चाहिए इससे इनके जितने भी वैरेशन से बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं इनके बर्ड जल्दी निकलते हैं क्योंकि इन्हें फुल सनलाइट बहुत पसंद होते हैं वैसे तो डाइंतर्स प्लांट को ज़्यादा के इंटेंस के ज़रूत नहीं होती है पर फिर भी कुछ पॉइंट्स है जो आपको हमेशा याद रखने हैं इसकी अच्छी ग्रोथ के प्लावरिंगी तो आपके घर में डाइंतर्स काफी अच्छा फ्लावरिंग देता रहेगा डाइंतर्स प्लांट को आप 12-18 इंच के पॉट साइज में लगाएं काफी अच्छा चलेगा इसके लिए सॉयल आप जो भी लें वैल रेंड सॉयल मिक्सचर बनाएं और थोड़ इसी स्लाइटली शारी है या एलकलाइन सॉयल पसंद आती है तो आप इसको ध्यान रखें इसका सॉयल का पी एच लेवल साइवन से नीचे होना चाहिए जो की न्यूट्रल है यह प्लांट बहुत सैंसिटीव होते हुमिडिटी के इसलिए आप जब भी इस प्लांट को रखें अपने घर में पूरी सनलाइट मिल रही हो वहीं आप इसे रखना चाहिए तो इसके जितनी भी फ्लावर से उनमें काफी अच्छे कलर्स डवलप होते हैं और इनमें जो खुश्बू होती वह भी काफी अच्छी आती है इसलिए इसका इतना सा ध्यान रखना है कि फ ओ्डरेट वाटरिंग फसंद आती है ना तो इसे जदा गीलापन पसंद ना ही जदा सूख़ी होनी चीए आप जब भी पानी दे दो इंच की शोईल को चैक कर लें अगर उसमें नमी है तो इसे पानी ना दे और अगर दो इंच की उसे ऑपर की सॉईल सूख गही है तो को जब भी आप नर्सरी से लाएं और अपने घर में रिपलांट करें तो आप इसे फ्रटिलाइस जरूर करें ताकि अधर इस्ट्रेस में न जाये और अच्छे से ग्लोथ करें अप लिकविड फर्टिलाइजार हर 4 हफते में 4 इसमें इसे प्रवाइड कराते रहें ताकि इसमें अच्छी फ्लावर्स बर्ट से जो निकलते रहें क्योंकि प्लांट जब भी फ्लावरिंग करता है तो उसे ज़्यादा एनरजी की जरूत होती है तो सिफ पानी देने से काम नहीं चलता है हमें उसे लिक्विड या आप वर्मी कंपोस्ट या खाद गोबर खाद भी हफ़ते में देते रहें फ्रैंट जितने भी फ्लावरिंग प्लांट होते हैं उनको कटिंग या प्रूनिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूत होती है तो आप इस बात का ध्यान रखें जो भी फ्लावर से जिन ब्लूम से गए हैं उन्हें आप इस तरह से पॉइंट से कट कर दें फ्लावरिंग प्लांट की इस तरह से प्रूनिंग करने से फ्लावर हमें उ enhance निकलने में जलदी help मिलती हैं अगर हम वह से उनमे रहने देते हैं तो नए flowers और नए branches निकलने में काफी time लग जाता है इसलिए हमें जितने भी flowers मुर्जा गए हैं उन्हें जल्दी हटा देना चाहिए जिससे आपका गमले में नए नए shoots और नए छोटे birds निकलते रहें और पूरा जो गमला है वो फूलों से भरा रहे अगर मैं बात करूँ इसमें disease की तो इसमें क्योंकि अगर हम इसे ज्यादा humid रखेंगे इसमें ज्यादा humidity रहेगी तो इसमें fungal disease हो सकती है और हमें इसे dark location में नहीं रखना है तो इसमें कोई भी बस यही दो बाते ध्यान रखने हैं इसमें ज्यादा humidity पसंद नहीं है और dark location पसंद नहीं है अगर इसमें आपने रख दिया तो इसमें fungal disease होगी अगर fungal disease इसमें हुई तो प्लांट आगे growth नहीं करेगा तो बस इस बात का हमें ध्यान रखना है आप देख सकते हैं मैंने इसमें जितने भी मुर्जायवे फूलते वो सभी हटा दिये हैं इस तरह से आपको इनको cut कर देना है आप चाहे तो हातों से भी कर सकते हैं काफी soft होती है इनकी branches आप इन्हें हातों से cut कर दे अब यहाँ से cut करने के बाद इसमें नए shoots निकलेंगे नए birds निकलेंगी फ्रेंट्स इसमें propagation की अगर मैं बात आपको बता हूँ तो आप इसे cutting के थूरू भी लगा सकते हैं cutting के थूरू हमें इसे लगाने के लिए strong stem इसमें से cut करनी होगी और उसको आप soil mixture काफी अच्छा सा बना ले उसमें आप इसको grow कर सकते हैं देखिए friends अभी मेरे plant में बिल्कुल भी पानी देनी की जरूरत नहीं है क्योंकि इसकी उपर की जो soil है काफी उसमें नमी है तो इस तरह से हमें जब soil सूख जाए soil check कर लीजिए पानी देने से पहले अगर वो सूखी है तो यह हमें इसमें पानी देना है डाइंतर्स plant को आप seeds के थुरू भी grow कर सकते हैं आप इसके seeds लेकर आए और उन्हें grow कर सकते हैं काफी अच्छी grow होत होती है या आप mother plant में से baby plants जो भी निकलते हैं भी divide कर सकते हैं इसके थुरू भी आप इसे grow कर सकते हैं mother plant में से छोटे plants को grow करने के लिए हमें पूरे पौधे को मिट्टी में से कोट के निकालना होगा उसके बाद नाइव से ठीक से cut कर ले जितने भी छोटे plants उसमें से निकले वे फिर उन्हें आप अलग से लगा दे तो इस तरह से भी आप अपने नए plants तयार कर सकते हैं friends आपको मेरे dianthus के plant का ये care का वीडियो कैसा लगा मुझे comment करकर जरूर बताईएगा और मेरे channel को ज़्यादा ज़्यादा subscribe कीजिएगा आपको कोई problem हो अगर में डिस्टब नहीं करना है जब भी हम इसे replant करें thank you so much